आ गई है आईडीएफसी फर्स्ट में फ्रेशर कैंडिडेट के लिए काफ़ी सारी जॉब ओपनिंग्स। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मेरा नाम है अंकिता और मैं आप सभी के लिए रेगुलर बेसिस पर काफ़ी सारी जॉब ओपनिंग्स लेकर के आती हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ IDFC Bank में आई हुई जॉब वैकेंसी की अपडेट। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहूँगी कि ऐसा पहली बार हुआ है कि आईडीएफसी फर्स्ट में फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, साथ ही साथ एक्सपीरियंस कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि ये वैकेंसी पैन India के लोकेशंस पर आई हैं, साथ ही साथ कुछ ऐसी भी वैकेंसीज हैं जो कि एक स्पेसिफिक एरिया के लिए है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगी पूरी जानकारी कि किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई करने के लिए क्या ELIGIBILITY क्राइटेरिया है, क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, कैसे आपको अप्लाई करना होगा। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल पर आपको रेगुलर बेसिस पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, ग्राउंड लेवल की भी और ऑनलाइन भी। सो फ्रेंड्स, फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। चलते हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर। सो फ्रेंड्स, आप मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर चेकआउट कर सकते हैं, मैंने आप सभी के सामने ओपन अप की है jobnow247.com की ऑफिशियल वेबसाइट। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो देखने को मिलती हैं, जो कि अलग-अलग कंपनी में होती है, अलग-अलग पोस्ट पर होती है। लेकिन आज मैं जो जॉब वैकेंसी आप सभी के लिए लेकर के आई हूँ, ये है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में। आपको बताना चाहूँगी कि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में काफ़ी सारी पोस्ट पर वैकेंसीज निकली हैं और अच्छी बात यह है कि इन वैकेंसी में अगर आप ग्रेजुएट हैं या फिर अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं या फिर अगर आपने बीई बीटेक की है तो भी आपके लिए यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसीज हैं। एक शहर में नहीं बल्कि India के काफ़ी सारी लोकेशंस पर ये वैकेंसीज है। ये जो वैकेंसी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है ये एसोसिएट मैनेजर की है, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहूँगी वो सारी जॉब अपॉर्चुनिटी जो कि इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आई है। अगर आपको याद हो तो मैं बहुत सारे इंटरव्यू बैंकिंग सेक्टर के ऑलरेडी ले चुकी हूँ। अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो आप चैनल को ज़रूर विजिट कीजिए, ओल्ड वीडियोस में जाकर के बैंकिंग सेक्टर की भी वीडियो आप ज़रूर देखिए। तो बेसिकली ये जो वैकेंसी है ये एसोसिएट मैनेजर एक्विजिशन कासा की है। पैन India लोकेशन की ये वैकेंसी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। India में काफ़ी सारी लोकेशंस पर ये वैकेंसी आई है। रिटेल बैंकिंग की ये वैकेंसी है और यहाँ पर आपको जो काम करना है ये एसोसिएट मैनेजर एक्विजिशन की प्रोफाइल में आपको काम करना है। देखिए यहाँ पर अगर आपने ग्रेजुएशन की है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अ, साथ ही साथ देखिए एक्सपीरियंस की बात करें तो देखिए ज़ीरो टू फोर ईयर्स का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। बहुत कम वैकेंसीज ऐसी होती हैं जिसमें फ्रेशर कैंडिडेट को लिया जाता है, लेकिन ये जो वैकेंसी है जो कि पैन India लोकेशन की आई है, इस वैकेंसी में एज एन फ्रेशर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ज़ीरो टू फोर ईयर्स का एक्सपीरियंस, यानी कि ज़ीरो मतलब जिनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, फोर मैक्सिमम फोर मांगा गया है। चार साल से जिनको ज़्यादा एक्सपीरियंस है वो लोग यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते। मिनिमम ज़ीरो मैक्सिमम फोर ईयर्स के एक्सपीरियंस लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट से मुझे याद आया कि बहुत सारे लोग हैं ऐसे जो कि एज एन फ्रेशर अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हैं, बट उनको नहीं पता कि कौन सी ऐसी वैकेंसीज हैं जो कि फ्रेशर कैंडिडेट के लिए बहुत सारी आती हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर के ओडिन स्कूल ने एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम या यूँ कहें एक स्किल डेवलपमेंट कोर्स आप सभी के लिए लॉन्च किया है, जिसमें आप बहुत ही ईजी स्टेप्स के साथ अप्लाई कर सकते हैं। आपको बताना चाहूँगी कि ओडिन स्कूल रेगुलर बेसिस पर बहुत सारे बूट कैंप्स लेकर के आता है जो कि Full Stack डेवलपर की प्रोफाइल के लिए होती हैं, जिसमें रेगुलर बेसिस पर काफ़ी सारी वैकेंसीज आती हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं इनका जो अगला बूट कैंप है ये 24 जून से स्टार्ट होने वाला है, जिसकी फीस 85,000 है, लेकिन यहाँ पर आपको तीस हज़ार रुपये तक की स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। साथ ही साथ जो लोग पहले अप्लाई करते हैं फर्स्ट हंड्रेड सीट को यहाँ पर दस हज़ार रुपये तक का ऑफर भी दिया जा रहा है। तो गाइज अगर आप Capgemini, Kellogg's, Infosys, HDFC bank जैसी बड़ी-बड़ी कंपनी में एक ऐसी प्रोफाइल में अपना करियर बनाना चाहते हैं जहां पर जॉब सिक्योरिटी के साथ-साथ अच्छी सैलरी भी हो, तो, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन करके अपना करियर बना सकते हैं। अप्लाई करने के लिए इस कोर्स का वेरीफाइड लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसी तरीके से दोस्तों मैं आपको बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ दिखाना चाहूँगी। यहाँ पर IDFC first bank का जो लोगो दिखाई दे रहा था ना, मैंने यहाँ पर Click करा। जैसे ही मैंने यहाँ Click करूँगी, यहाँ पर देखिए इस तरीके से फाइंड जॉब नियर लोकेशन का जो ऑप्शन है वो दिखाई देगा। यहाँ पर मैं सर्च के बटन पर Click करूँगी। जैसे ही मैं यहाँ पर सर्च के बटन पर Click करूँगी तो देखिए सबसे पहले ऊपर तो ऑप्शन आ जाएगा कि अगर आप डायरेक्टली अपना रिज्यूमे जो है वो अपलोड करें। देखिए ये लोग कहते हैं कि आप अपना रिज्यूमे डायरेक्टली यहाँ पर अपलोड भी करें तो बहुत सारी वैकेंसीज जो कि रेगुलर बेसिस पर आती है उनके लिए भी आपको कॉल आ सकता है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैम हम आ, वीडियो भी देखते हैं, अप्लाई भी करते हैं, कॉल नहीं आता। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन केस अगर आपके पास कॉल नहीं आता तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप रेफरेंस यूज़ कीजिए। क्या कीजिए, जो लोग ऑलरेडी IDFC first में काम कर रहे हैं उनसे बातचीत कीजिए, उनका रेफरेंस डालिए। देखिए सिलेक्शन तो आपका तभी होगा जब आप केपेबल होंगे, जब आपके पास वो सारी स्किल्स होंगी जो कि जॉब के लिए रिक्वायरमेंट है। लेकिन देखिए थोड़ा सा जॉब के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए ज़्यादातर लोगों को जो opportunity मिलती है ये रेफरेंस के थ्रू मिलती है। तो आप भी चेकआउट कीजिए आपके आसपास की जो बैंक्स हैं वहाँ पर अगर आपका कोई जान पहचान वाला है, नहीं है तो जान पहचान बना लीजिए।
और उनके थ्रू आप अप्लाई कीजिए तो सिलेक्शन होने के चांसेस जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर बहुत सारी जॉब ओपनिंग्स यहाँ पोस्ट हो चुकी है। एसोसिएट डेप्ट मैनेजर की वैकेंसी है जो कि फोर्टीन सिक्स दो हज़ार तेईस को आई है। सीनियर डेटा इंजीनियर की वैकेंसी है जो कि फोर्टीन छः दो हज़ार तेईस को आई है। डिप्टी मैनेजर की वैकेंसी है जो कि फोर्टीन को ही आई है। इसके अलावा काफ़ी सारी वैकेंसीज आपको बहुत सारी लोकेशन पर देख सकते हैं, लुधियाना, हैदराबाद, चेन्नई, मुंबई, कोलकाता, इसके साथ साथ मुंबई, महाराष्ट्र, भुवनेश्वर, बहुत सारी इंडियाज़ एंड फाइव मोर। ये देखिए ये आपकी पैन इंडिया लोकेशन पर आई है। टेलर की वैकेंसी है तमिलनाडु में आई है। तो India की काफ़ी सारी लोकेशंस पर, ऑलमोस्ट सारी ही लोकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। कोई स्पेसिफिक लोकेशन का फिल्टर लगा सकते हैं तो यहाँ पर आप वो भी डायरेक्टली लिख करके सर्च आउट कर सकते हैं। तो गाइज आप चेकआउट कीजिए पहले तो कि कौन सी वैकेंसी आपके लिए सूटेबल है, इस वैकेंसी में क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब जैसे अगर हम बात करें ये डिप्टी मैनेजर की, यहाँ पर जैसे मैंने Click किया ना तो सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ गई। अब देखिए यहाँ पर अगर हम यहाँ पर आएंगे तो देखिए यहाँ पर लास्ट डेट भी लिखी है, सत्रह छः से पहले आपको अप्लाई करना होगा। अब देखिए एक चीज़ और आपको मैं बताना चाहूँगी, अगर आप इस वीडियो को कभी भी देख रहे हैं, आपको जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है उस लिंक के थ्रू अगर आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ रहे हैं या डायरेक्टली भी आ रहे हैं तब भी आपको यहाँ पर बहुत सारी अपॉर्चुनिटी लेटेस्ट दिखेंगी। लेटेस्ट ओपनिंग मतलब जो रिसेंटली जॉब वैकेंसीज आई होंगी, जैसे ये चौदह तारीख को आई हैं, लेकिन कुछ वैकेंसी पंद्रह को भी आएंगी, सोलह को भी आएंगी, सत्रह को भी आएंगी। रेगुलर बेसिस पर यहाँ पर वैकेंसीज आती ही आती हैं, तो आपको अपडेटेड वाली ही वैकेंसीज दिखेगी। अब इस वैकेंसी के लिए देखिए सोलह तारीख तक आप अप्लाई कर सकते हैं, सत्रह तारीख तक, सॉरी सत्रह तारीख तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले ना आपको ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ये रोल्स हैं, इनको पढ़ लेना है, फिर समझ लेना है कि क्या आप इस काम को कर सकते हैं या नहीं, और क्या आपके पास इस तरीके का एक्सपीरियंस है या नहीं। क्योंकि देखिए बैंकिंग सेक्टर में जो एक्सपीरियंस है वो रिक्वायर्ड रहता ही रहता है। अगर आप अपना रिज्यूमे उस तरीके से डिज़ाइन करेंगे कि लगे हाँ आप इस तरीके का काम कर सकते हैं, तो आपको कॉल ज़रूर आएगा। क्योंकि ये मेरी वेबसाइट तो है नहीं आईडीएफसी फर्स्ट की, ये डायरेक्टली आपको आईडीएफसी फर्स्ट की ऑफिशियल वेबसाइट ही दिखा रही हूँ, और यहाँ पर जो भी वैकेंसीज आई हैं आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की तरफ से ही आई है। तो ऑब्वियस सी बात है जब यहाँ पर वैकेंसी आई होंगी तभी तो यहाँ पर पोस्ट हुई होंगी, और अगर पोस्ट हुई है तो एचआर भी आपका वेट ही कर रहे होंगे। अगर आप उनके लिए सूटेबल कैंडिडेट है तो आपको वो डेफिनेटली कॉल करेंगे। तो फ्रेंड्स आप पहले चेकआउट कीजिए कि कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटी में आप सूटेबल हैं, उसके बाद चेकआउट कीजिए रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, देन उसके अकॉर्डिंग आप अपना रिज्यूमे डिज़ाइन कीजिए और यहाँ पर फिर अप्लाई नाउ के बटन पर Click करके अपनी ईमेल आईडी डालिए, देन इसके बाद नेक्स्ट कीजिए। इस तरीके का hundred percent free of cost form आपके सामने आएगा, उसको फिल करके डायरेक्टली यहाँ से अप्लाई कर दीजिए। आप डायरेक्टली लिंक्डइन के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। लिंक्डइन पर अगर आप चाहते हैं मैं वीडियो बनाऊं कि how to create a profile on LinkedIn या लिंक्डइन पर किस तरीके से आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं, तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो आप सभी के लिए लेकर के आऊँगी। और गाइज़ वैसे रेगुलर बेसिस पर बहुत सारे प्लेटफॉर्म से हम एक एक जॉब अपॉर्चुनिटी खोज करके, ढूंढ करके आप सभी के लिए निकालते हैं और एक ही प्लेटफॉर्म पर पोस्ट करते हैं जिसका नाम है job now twenty four seven dot com. So friends, आप वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हैं और डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, जिस तरीके से आप अप्लाई करना चाहें आप उस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो में मैंने आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी, उन वैकेंसीज़ के बारे में बताया जो कि आईडीएफसी फर्स्ट में आई है। अगर आप एलिजिबल हैं तो ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिए और इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलेंगे फ्रेंड्स अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and bye bye.